भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, मैं सबसे पहले तो इस सभागराह में उपस्तित, एंडिये घटक दलों के सभी नेतागान, नव निर्वाचीत सभी साउसदगान, और हमारे राजसभा के भी साउसदगान, आप सबका रदे से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता है। मरी रेखुसी के बात है कि इतने बड़े समू को, आज मुझे यहाँ स्वागत करने का आउसर मिला है। जो साथ ही विजयी होकर के आए हैं, वे सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं। लेकिन जिन लाखो कारकरताओं ने, दिन रात परिश्रम किया है। ने उन्होंने दिन देखाना रात देखी, और इतनी भैंकर गर्मी में है। हर दल के कारकरता ने, जो पुरुशार्त किया है, परिश्रम किया है। मैं आज सम्विधान सदन के इस सेंटरल होल से सर जुका करके उनको प्रनाम करता हूँ। साथियों मेरा बहुत सवभाग्य है, के इंडिये के नेता के रूप में, आप सब साथियों ने, सर्वसम्मत्य से चून करके, मुझे एक नया दाईत्व दिया है। और इसके लिए, मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ। गर्ति के जीवन में, एक मैं जवाबदारी का एसास करता हूँ। जब 2019 मैं, इस सदर में मैं बोल रहा था, आप समने मुझे नेता के रूप में चुना था, और तम मैंने एक बात पर बल दिया था, विश्वास। आज जब आप मुझे फिर से एक बार ये दाईत्व देते हैं, इसका मटलब है, कि हम दोनों के बीच हम अपस में विश्वास का सेत्व इतनों मजबूत है। ये अतूट रिस्ता विश्वास की मजबूत धरातल पर है, और ये सबसे बड़ी पूजी होता है। और इसलिए ये पल मेरे लिए भाव करने वाले भी है, और आप सब के प्रतिजी, कितना धन्यवाद करूँ, उतना कम है। साथियों, बहुत कम लोग इन बातों की चर्चा करते हैं, साथ उनको शूप नहीं करता होगा। लेकिन हिंदुस्तान के इतने महान लोकतंत्र की ताकत देखिए, कि NDA, आदेश में, 22 राज्यों में, लोगों ने उनको सरकार बना करके सेवा करने का मौका था। हमारा ये एलाइंस, सच्चे अर्थ में भारत की असली जो स्पिरिट है, जो भारत का आत्मा है, भारत की जड़ों में जो रचा बसा है, उसका एक अर्थ में प्रतिवीम है। और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि थोड़ी नजर करें, हमारे देश में, दस ऐसे राज्यों, जहां हमारे आदिवासी बंधों की संख्या, प्रभावी रूप से है, निरनायक रूप से है। जहां इस आबादी आदिवासी की ज़्यादा है, ऐसे दस राज्यों में से, साथ राज्यों में एंडिये सेवा कर रहा है। साथियों हम सर्वपंत संभाव के हमारे संभिधान को समर्पित हैं। और देश में, चाहे हमारा गोवा हो, यह हमारा नौर्थ इस्ठ हो, जहां बहुत बड़ी मात्रा में हमारे इसाई भाई बन लेते हैं। आज हम उन राज्यों में भी एंडिये के रूप में सेवा का आउसर हमें मिला हूँ। साथियों, प्री पोल एलाइंस हिंदुस्तान के राजनीति के इतिहास में और हिंदुस्तान की राजनीति में गडवंदन के इतिहास में हैं। प्री पोल एलाइंस इतना सफल कभी भी नहीं हुआ है, जीतना की एंडिये हुआ है। और ये गडवंदन का विजय है, हमने बहुमत हासिल किया है। और मैं कई बार कह चुका हूँ, शब्दा अलग होंगे, लेकिन मेरे भाव उसमें एक सातत्य है। सरकार चलाने के लिए बहुमत आवशक है, लोकतंत्र का वही एक सिध्धान्त है। लेकिन देश चलाने के लिए सर्वमत बहुत जरूरी होता है। और मैं आदेश वासियों को यहां से विश्वाद दिलाना चाहता हूँ, कि आपने जिस प्रकार के हमें बहुमत दे करके सरकार चलाने का सवभाग्य दिया है, यह हम सब का अदाईत को हैं, कि हम सर्वमत का अंदिरंतर प्यास करेंगे, और देश को आगे ले जाने के लिए हम कोई कोड कसर नहीं छोड़ेंगे। करेंगे टामार के लिए हमें राने का हमा मैं, जिस तो मुपिंध छित्यमンド मैंडिव संड़ू्झे टाह करेंगे, यह मुपिंज मुबा हमनेuren में